Hello everyone, welcome back to Chalk and Slate. Myself Nidhi. तो मैं आप लोगों को करा रही थी area theorem चैप्टर, जिसका ऑलरेडी हमने फर्स्ट एक्सरसाइज 16 एक कर लिया था, जिसमें हमने एरिया से रिलेटेड बच्चों तीन थ्योरम पढ़ा था। फर्स्ट थ्योरम क्या था बच्चों? Area of parallelogram on the same base and between same parallel line are equal. दो पैरेललोग्राम अगर आपके सेम बेस और सेम पैरेलल लाइन के बीच में अगर आपका दो पैरेललोग्राम इस तरह से ड्रॉ है, देखो ये ये वाला एक पैरेललोग्राम और ये वाला एक पैरेललोग्राम, दोनों का बेस सेम है और सेम पैरेलल लाइन के बीच में, तो उनका एरिया सेम होगा। क्लियर? फर्स्ट ये थ्योरम पढ़ा था। सेकंड क्या पढ़ा था हमने? Area of a triangle is half that of a parallelogram on a same base and between same parallel line. Same parallel line और सेम बेस के बीच अगर आप एक ट्रायंगल और एक पैरेललोग्राम फॉर्म करोगे तो ट्रायंगल का एरिया पैरेललोग्राम के एरिया का हाफ होगा। और क्लियर? और एक थर्ड पढ़ा था, area of a triangles on same base and between same parallel line are equal. अगर दो ट्रायंगल को हम सेम बेस और सेम पैरेलल लाइन के बीच में ड्रॉ करेंगे तो दोनों का एरिया सेम होगा। क्लियर? इन तीन थ्योरम को हमने सीखा था और इससे रिलेटेड हमने एक्सरसाइज फर्स्ट एक्सरसाइज 16A को सॉल्व किया था। आज की वीडियो में बच्चों हम एक्सरसाइज 16B करेंगे, जिसके लिए भी आपको एक रिलेशन पता होना चाहिए। अब देखो क्या रिलेशन है। आज की वीडियो में हम ट्रायंगल्स के एरिया के बारे में पढ़ेंगे और ऐसा ट्रायंगल जिसका सेम वर्टेक्स हो, सपोज करो ऐसा ट्रायंगल जिसका सेम वर्टेक्स हो और जो बेस हो वो सेम स्ट्रेट लाइन के अलोंग हो, तो उनके एरिया के बीच में क्या रिलेशन होता है। क्या बोला मैंने? Area of a triangle having same vertex and bases along the same straight line, उनके बीच में आज हम रिलेशन देखेंगे। तो मैं ड्रॉ करती हूँ, सपोज करो ये मेरा सेम बेस, सेम नहीं बोला मैंने, bases along a same straight line, that means इसी स्ट्रेट लाइन में आपको अलग अलग बेस लेना है। मैंने एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर दिया है, इसमें मैंने पहला एक बेस लिया ए बी, ठीक है, और वर्टेक्स आपको सेम लेना है, एक वर्टेक्स ले लो, इससे मैंने एक पहला ट्रायंगल फॉर्म किया है, तो ये कौन सा ट्रायंगल बना बच्चों? ए बी सी। अब इसी स्ट्रेट लाइन में आप दूसरा बेस लो, जरूरी नहीं है कि आपको ए बी ही को लेना है या ए बी के लेंथ के जितना बड़ा बेस लेना है, आप कोई भी बेस ले सकते हो, किसी भी मेजर का बेस ले सकते हो, बट सेम स्ट्रेट लाइन के अलोंग में ही आपको लेना है। तो यहाँ पे मैंने एक दूसरा बेस ले लिया बी डी, ठीक है, वर्टेक्स आपका सेम होना चाहिए। इसी वर्टेक्स से आप एक दूसरा ट्रायंगल ड्रॉ करोगे, थोड़ा सा टेढ़ा हो गया मेरा, अगर आप यहाँ से एक दूसरा ट्रायंगल ड्रॉ करोगे बच्चों तो वो ट्रायंगल कितना हो जाएगा, वो कुछ ऐसा ट्रायंगल बनेगा बी सी डी। क्लियर? तो सेम वर्टेक्स और सेम स्ट्रेट लाइन के अलोंग अगर आप बेस लोगे और जितना भी ट्रायंगल फॉर्म करोगे बच्चा, सबका जो हाइट है वो सेम होगा। कब सेम होगा? अगर मेरा वर्टेक्स सेम है और बेस जो स्ट्रेट लाइन में फॉर्म हो रहा है वो स्ट्रेट लाइन अगर सेम है तो आप जितना भी ट्रायंगल फॉर्म करोगे सबका हाइट सेम होगा। ठीक है, ये लॉजिक समझ में आया क्या बोला मैंने? अब अगर मैं इन दोनों ट्रायंगल के एरिया के बीच में रिलेशन बोलूं तो वो क्या होता है? तो सिंपल सा बात है, निकालो एरिया ऑफ ट्रायंगल निकालो आप ए बी सी। ए बी सी का ट्रायंगल का एरिया निकालोगे तो कितना होगा? ट्रायंगल के एरिया का फॉर्मूला हमने पढ़ा है, half into base into height. Half into base की जगह क्या लिखोगे? ए बी। और मैंने क्या बोला, हाइट हर में अगर आपका बेस सेम है तो हाइट आपका सेम होता है। क्लियर? तो यहाँ से मैं एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लेती हूँ, ये मेरा हाइट है और हर एक ट्रायंगल के लिए आपका हाइट यही होगा। अच्छा, डी मैंने यूज कर लिया है ना, तो ई लिख देती हूँ। सपोज करो मैंने एक ट्रायंगल फॉर्म किया है, वो आपका ऐसा स्केलन ट्रायंगल है, ऑब्ट्यूज ट्रायंगल है, सॉरी स्केलन बोल दिया मैंने। मैंने एक ट्रायंगल ड्रॉ किया, ये एक मेरा ऑब्ट्यूज ट्रायंगल है ए बी सी। अगर मैं आपसे पूछूँगी कि इस ट्रायंगल का हाइट क्या होगा बच्चों, तो आपको वर्टेक्स के से जस्ट परपेंडिकुलर ड्रॉ करना होगा, तो इसका हाइट ये होगा ए सी डी। ये मत समझ लेना कि ये ट्रायंगल के बाहर आ गया है तो ये इसका हाइट नहीं होगा। जो स्ट्रेट लाइन जो परपेंडिकुलर होता है वर्टेक्स से वही आपका हाइट होता है, है ना। तो मेरा हाइट होगा सी। दोनों ही ट्रायंगल के लिए हाइट आपका सी होगा, क्योंकि अभी मैंने बताया कि अगर वर्टेक्स सेम है और बेस का स्ट्रेट लाइन सेम है तो हाइट हर एक ट्रायंगल के लिए सेम होगा। तो पहले ट्रायंगल का एरिया होगा हाफ इंटू बेस है आपका ए बी और हाइट है आपका सी। और अगर दूसरे ट्रायंगल का मैं एरिया निकालूं, area of triangle B C D, तो ये भी आएगा बच्चा हाफ इंटू बेस, बेस इस बार आपका बी डी है और हाइट वही सी ई है। अगर मैं दोनों का रेशियो निकाल दूँ तो हाफ हाफ कैंसिल हो जाएगा और सी ई सी ई कैंसिल हो जाएगा, यानी area of triangle A B C ratio area of triangle B C D is equal to आ जाएगा बच्चों A B ratio B D. यानी यहाँ से मुझे क्या समझ में आया कि अगर मैं सेम वर्टेक्स और बेस का जो स्ट्रेट लाइन है सेम स्ट्रेट लाइन में अलग अलग बेस लेकर ट्रायंगल्स फॉर्म करूँगी और उन ट्रायंगल का रेशियो अगर मैं निकालूँगी तो वो रेशियो किसके बराबर होगा, उनके बेस के लेंथ के बराबर होगा। उन ट्रायंगल के एरिया का जो रेशियो है वो उनके बेस के लेंथ के रेशियो के बराबर होगा। समझ में आया क्या बोला? मैं एक बार फिर रिपीट कर देती हूँ। अगर आप सेम वर्टेक्स और बेस का जो स्ट्रेट लाइन है, सेम स्ट्रेट लाइन पे अलग-अलग बेस, इसी स्ट्रेट लाइन में आप अलग-अलग बेस लेकर सेम वर्टेक्स से जब सारा ट्रायंगल फॉर्म करोगे और जब आप उनके एरिया का रेशियो निकालोगे तो वो उनके बेस के रेशियो के इक्वल होगा। समझ में आ गया लॉजिक? इस लॉजिक का यूज मेरा इस एक्सरसाइज में होने वाला है। और अदर जो हमने फॉर्मूला पढ़ा था, सॉरी थ्योरम पढ़ा था एरिया से रिलेटेड फर्स्ट एक्सरसाइज में भी, उसका भी यूज होगा। तो चलो मेन जो लॉजिक था जो इस एक्सरसाइज में यूज होने वाला था वो बस यही है कि अगर आप सेम वर्टेक्स और सेम स्ट्रेट लाइन में अलग-अलग बेस लेकर ट्रायंगल का एरिया का रेशियो निकालोगे तो वो उनके बेस के रेशियो के इक्वल होगा। समझ में आ गया बात? तो बस इसी थ्योरम का यूज हम करेंगे। तो चलिए अब एक्सरसाइज स्टार्ट करते हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज। फर्स्ट नंबर देखो क्या है, शो that, that means आपको प्रूविंग करना है। क्या प्रूफ करना है? सबसे पहले a diagonal divides a parallelogram into two triangles of equal area. मुझे प्रूफ करना है कि पैरेललोग्राम का जो डायगोनल होता है वो उसे दो इक्वल एरिया वाले ट्रायंगल में डिवाइड करता है। तो सबसे पहले आपको एक पैरेललोग्राम फॉर्म करना होगा, तो ड्रॉ कर लो एक पैरेललोग्राम। ये मेरा एक पैरेललोग्राम है ए बी सी डी और इसका कोई एक डायगोनल बनाओ, दो का जरूरत नहीं, कोई एक डायगोनल ड्रॉ कर लो। तो मैंने डायगोनल ड्रॉ किया बी डी, ठीक है। मुझे इन दोनों ट्रायंगल का एरिया को इक्वल प्रूफ करना है। तो कैसे करेंगे? तो चलो सबसे पहले कभी भी ऐसा रहे तो मुझे दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट, अ, प्रूफ करना पड़ेगा। पैरेललोग्राम है तो ये दोनों अपोजिट साइड पैरेलल होगा बच्चा और ये दोनों साइड पैरेलल होगा। तो चलो लिखो A B C D is a parallelogram and B D is diagonal, ठीक है। अब आ जाते हैं हम triangle A B D and, uh, B C D में। In triangle A B D and triangle B C D, अब इन दोनों ट्रायंगल को मुझे क्या प्रूफ करना है? कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करना है। तो देखो हमने पढ़ा है कि पैरेललोग्राम का जो अपोजिट साइड होता है वो इक्वल एंड पैरेलल होता है, यानी ए डी और बी सी आपस में इक्वल होगा। तो पहला पॉइंट मिल गया ए डी इक्वल बी सी। दूसरा देखो ए बी और सी डी भी आपस में इक्वल होगा, तो सेकंड पॉइंट भी मिल गया मुझे ए बी इक्वल्स सी डी। और तीसरा B D is common, B D दोनों ट्रायंगल में, यानी साइड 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 रूल से बी डी इज कॉमन, यानी एस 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 रूल से मेरा दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो गया। तो आप क्या लिखोगे, therefore triangle A B D congruent triangle B C D By side side side, side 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 rule से हमने दोनों ट्रायंगल को कंग्रुएंट प्रूफ कर दिया। और जब मैं फर्स्ट एक्सरसाइज बता रही थी और आपने देखा होगा डिटेल में, तो जब मैं इंट्रोडक्शन दे रही थी area theorem का तो मैंने बताया था कंग्रुएंट फिगर के बारे में। क्या बोला था कि दो फिगर अगर कंग्रुएंट है तो दोनों का एरिया हमेशा सेम होगा। दो फिगर, अगर दो फिगर कंग्रुएंट है तो उनका एरिया को आप क्या बोल सकते हो, इक्वल बोल सकते हो। यानी मैंने दोनों फिगर को कंग्रुएंट प्रूफ कर दिया तो मैं बोल सकती हूँ कि दोनों ट्रायंगल का एरिया सेम होगा। बस ये इंप्लाई करेगा बच्चों area of triangle A B D equal area of triangle, area of triangle B C D last में लिख देना, therefore diagonal of a parallelogram divided into two triangle of equal areas. Prove हो गया। ये था मेरा नंबर वन। इसमें देखो नंबर वन में आपका टोटल तीन प्रूविंग है। सेकंड क्या है, the ratio of areas of two triangle of the same height is equal to the ratio of their bases. जो अभी मैंने बताया कि दो ट्रायंगल अगर दोनों का हाइट सेम है तो उनका जो एरिया का रेशियो है वो उनके बेस के रेशियो के इक्वल होगा। ये आपको प्रूफ करना है। तो चलो करते हैं। इसके लिए आपको कैसे ट्रायंगल ड्रॉ करना पड़ेगा, तो हाइट तभी सेम होगा जब आप दो ट्रायंगल बनाओगे, दोनों का वर्टेक्स सेम होगा और बेस जो है वो सेम स्ट्रेट लाइन के अलोंग होगा, है ना। तो आप एक सेम वर्टेक्स ले लो और एक स्ट्रेट लाइन ले लो, इसी में मुझे दो बेस लेना है। चलो पहला ट्रायंगल बनाया मैंने ये वाला और दूसरा ट्रायंगल बनाया मैंने ये वाला, ठीक है। इसका नेम दे दो ए बी सी डी। अब हाइट ड्रॉ करना है तो यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करो, ए डी, ये हो गया मेरा हाइट। ए डी जो है, अच्छा डी मैंने यूज कर लिया था ना, ए ई, ए ई जो है वो मेरा दोनों ट्रायंगल का हाइट होगा, क्योंकि अगर वर्टेक्स सेम है और बेस सेम स्ट्रेट लाइन के अलोंग है तो हाइट सेम होता है। तो आ जाओ पहले निकालेंगे area of triangle A B C. A B C का एरिया कितना हो जाएगा बच्चों, हाफ इंटू बेस, बेस है आपका बी सी और हाइट है आपका ए ई। वैसे अगर आप निकालोगे area of triangle A B C लिया था ना अभी मैंने, अब मुझे लेना है ए सी डी, ए सी डी की ये भी कितना हो जाएगा बच्चा, हाफ इंटू बेस, बेस है मेरा सी डी और हाइट है सेम ए ई। अब आपको दोनों का रेशियो निकालना है, रेशियो निकाल दो, half half cancel, A E A E cancel आ गया ना। दोनों ट्रायंगल का जो रेशियो है, एरिया का जो रेशियो है वो उनके बेस के रेशियो के इक्वल है, ठीक है, हो गया प्रूविंग। नंबर थ्री भी आपको वैसे ही करना है, इसमें थोड़ा सा चेंज कर दिया गया है। क्या क्वेश्चन में बोला गया है, the ratio of the areas of two triangle on the same base. इसके पहले आपको सेम हाइट बोला गया था, इस बार क्या बोला गया, अगर दो ट्रायंगल है और दोनों का बेस सेम है ठीक है, तो अगर आप उनका, अ, एरिया का रेशियो निकालोगे तो वो उनके हाइट के रेशियो के इक्वल होगा। तो चलो ड्रॉ करते हैं। आपको दो ट्रायंगल फॉर्म करना है सेम बेस पे, तो मैंने एक सेम बेस ले लिया है, इस पे मैंने पहला ट्रायंगल फॉर्म किया है ये वाला, और सेकेंड ट्रायंगल मैं इस तरफ फॉर्म कर देती हूँ। सेकेंड ट्रायंगल फॉर्म किया है मैंने ये वाला, नेम दे दो ए बी, ए बी जो है वो सेम बेस है, सी एंड डी लिख देना। Draw a triangle, we have to draw triangle ABC and ABD on same base AB, ठीक है। इस ट्रायंगल का आपका हाइट है, यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लो, ये इसका नेम दे दो CE, और इस ट्रायंगल का हाइट है आपका, यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करो F, DF। तो लिख देना CE is the height of triangle ABC and DF is the height of triangle ABD। Clear? ये सब मैं लिख नहीं रही हूँ, मैं आपको बता दे रही हूँ, सिंपल सा बात है, स्टेटमेंट लिखना होगा आप, आपको, उसके बाद करना होगा। तो चलो आते हैं अब डायरेक्ट करते, क्या लिखोगे, आपको दोनों का एरिया निकालना है ना, तो area of triangle ABC, अगर ABC ट्रायंगल का एरिया निकालोगे तो क्या होता है एरिया का formula, half into base into height. Half into base के प्लेस में क्या लिखेंगे, ABC का बेस क्या है AB, और हाइट क्या है बच्चों CE, ठीक है। सेकेंड ट्रायंगल का निकालो, area of triangle ABD, half into base, इसमें भी बेस AB है और हाइट निकालोगे तो DF है। रेशियो निकालना है, इस तरह से रेशियो निकाल देंगे हम, ए बी ए बी कट गया, हाफ हाफ कट गया, तो देखो जो एरिया का रेशियो है वो उनके हाइट के लेंथ के रेशियो के इक्वल है। क्लियर? तो ये हो गया मेरा नंबर वन। अब नेक्स्ट देखो नंबर टू। नंबर टू क्या है, in the given figure, figure मैंने यहाँ पे ड्रॉ कर दिया है, AD is the median of triangle ABC। ABC triangle का मीडियन है AD, और आपको पता है कि मीडियन क्या होता है, तो किसी भी वर्टेक्स से अपोजिट साइड पर वो लाइन ड्रॉ किया जाता है जिसे मीडियन कहते हैं, जो उस साइड को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करता है। यानी मैं बोल सकती हूँ कि D जो है BC का मिड पॉइंट है, मीडियन जो है वो ट्रायंगल के साइड को इक्वल पार्ट में डिवाइड कर देता है ना, बाइसेक्ट कर देता है। तो AD मीडियन है ट्रायंगल ABC का, and E is, uh, any point on median AD, और AD मीडियन पे E जो है वो कोई भी एक पॉइंट है। आपको क्या प्रूफ करना है, आपको प्रूफ करना है area of triangle ABE, यानी ये वाला triangle, area of triangle ABE equal होगा बच्चों area of triangle AEC के। इन दोनों ट्रायंगल के एरिया को मुझे इक्वल दिखाना है। कैसे करेंगे, तो देखो एक पॉइंट है जो मैं अभी प्रूफ करके भी आपको बताऊंगी। ट्रायंगल का जो मीडियन होता है बच्चों, ट्रायंगल का जो मीडियन होता है वो ट्रायंगल को दो इक्वल एरिया वाले ट्रायंगल में डिवाइड करता है। क्या बोला मैंने? कोई भी एक ट्रायंगल है उसका जो मीडियन होता है वो ट्रायंगल को दो इक्वल एरिया वाले ट्रायंगल में डिवाइड करता है। बट डायरेक्ट हम नहीं बोलेंगे, हम इसे प्रूफ करेंगे कि वो कैसे करता है, उसके बाद ही हम आगे सम को बनाएंगे। तो कैसे प्रूफ करेंगे कि ट्रायंगल का जो मीडियन है वो ट्रायंगल को दो इक्वल एरिया वाले ट्रायंगल में डिवाइड करता है? तो सबसे पहले देखो आपको एक चीज समझ में आ रहा होगा, अगर आप ट्रायंगल ए बी डी और ट्रायंगल ए डी सी को ध्यान से देखो तो दोनों का वर्टेक्स सेम है। देखो दोनों का वर्टेक्स सेम है ए, और दोनों का जो बेस है वो same straight line B C में है। और मैंने बताया था कि अगर दो ट्रायंगल जिसका वर्टेक्स सेम रहे और बेस सेम स्ट्रेट लाइन के अलोंग रहे तो उनका हाइट सेम होता है। लॉजिक अभी स्टार्टिंग में बताया था, बस उसी लॉजिक का आपको यूज करना है। तो आप क्या करो, मैं ब्लू मार्कर का यहाँ पे यूज कर देती हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। मैं इस ट्रायंगल का हाइट बना देती हूँ, सबसे पहले हाइट ड्रॉ कर देती हूँ, परपेंडिकुलर यहाँ से आप एक ड्रॉ करो, उसका नेम दे दो ए एफ, ठीक है। चलो अब करते हैं, आप क्या लिखोगे, नंबर टू है ना, A F is the height of triangle A B C, ठीक है। मैं चाहती तो डायरेक्ट लिख सकती थी कि median AD divide triangle ABC into area of two equal triangle, but मैं आपको प्रूफ करके दिखा देना चाहती हूँ ताकि आपका डाउट क्लियर हो, बिकॉज ऐसे अगर आप करोगे तो बस आपको लर्न रहेगा, जहां पे आपको समझ में आएगा नहीं आएगा, बहुत ऐसा कॉम्प्लिकेशन क्रिएट हो सकता है, इसलिए मैं प्रूफ करके बता देती हूँ कि ऐसा क्यों हुआ, ठीक है। अब देखो मैं निकालूंगी दोनों ट्रायंगल का एरिया, तो सबसे पहले निकालूंगी area of triangle A B D. A B D का एरिया अगर आप निकालो तो कितना होगा बच्चों, half into base into height, half into B D into A F. और अगर हम area of triangle A D C निकाले तो वो क्या होगा बच्चा, वो भी होगा half into base into height, half into D C into height, दोनों का है ए एफ। अब देखो मैंने बताया था कि जो मीडियन होता है वो ट्रायंगल को दो इक्वल, सॉरी जो मीडियन होता है वो ट्रायंगल के बेस को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर देता है, यानी बीडी और डीएफ आपस में सेम होगा। बीडी और डीएफ बोल दिया, सॉरी मैंने डीसी, बीडी और डीसी आपस में सेम होगा, यानी मैं बीडी के प्लेस में डीसी या डीसी के प्लेस में बीसी लिख सकती हूँ। यानी यहां से क्या प्रूव हो गया कि ये दोनों पार्ट सेम हो गया, यानी ये दोनों ट्रायंगल का एरिया सेम हो गया। आगे आप क्या लिखोगे, हाफ इंटू B D into A F is equal to half into D C into A F. यहाँ रीजन में लिख देना B C is equal to, अब बी सी बोल दिया मैंने, B D, B D is equal to D C, है ना। ये दोनों आपस में सेम लेंथ के हैं, यानी area of triangle, area of triangle A B D को इक्वल प्रूफ कर दिया हमने एरिया ऑफ ट्रायंगल किसके, ए डी सी के। हमने अभी फुल फुल को इक्वल प्रूफ किया, मुझे इतना इतना को इक्वल दिखाना है। अब क्या करेंगे, अब देखो, अब आते हैं ये छोटे ट्रायंगल बी ई सी में, इन ट्रायंगल बी ई सी। अगर आप बी ई सी को देखो तो B E C triangle, B E C, अगर आप बी ई सी ट्रायंगल में देखो तो ई डी जो है वो बी ई सी का भी मीडियन है, है ना। ई डी देखो बोल दिया गया था, अगर ए बी मीडियन है तो ई डी भी मीडियन है, है ना। ई डी जो है वो बी ई सी ट्रायंगल का मीडियन है। और फिर से अब मुझे ये दिखाने का जरूरत नहीं है, मैं डायरेक्ट बोल सकती हूँ, यहाँ से हमने प्रूफ कर दिया तो मैं डायरेक्ट बोल सकती हूँ कि ट्रायंगल का मीडियन उसे दो इक्वल एरिया वाले ट्रायंगल में डिवाइड करता है। तो आप क्या लिखोगे, in triangle B E C E D is median. तो ये इम्प्लाई करेगा एरिया ऑफ ट्रायंगल, अच्छा इसका नेम आप दे दो equation one, area of triangle E B D equal हो जाएगा बच्चा area of triangle E D C के। इसका नेम दे दो इक्वेशन टू। अब हम इक्वेशन वन में से इक्वेशन टू को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो लिखो subtract, subtracting equation two from one we get, क्या मिलेगा अपने को, तो सब्ट्रैक्ट करो, कब क्या होता है, मैंने बताया था दो इक्वल क्वांटिटी में से अगर आप दो सेम इक्वल क्वांटिटी को सब्ट्रैक्ट करते हो तो आंसर भी सेम ही आता है। चलो माइनस करो, माइनस मैं इधर कर देती हूँ, तो एल एच एस वाले पार्ट में से एल एच एस वाले पार्ट को माइनस करो, A B D, A B D इस फुल में से अगर मैं ई बी डी इसे माइनस कर दूंगी, इस वाले पार्ट को माइनस कर दूंगी तो ये आ जाएगा मेरा, है ना, ये पार्ट आ जाएगा। तो क्या लिखोगे आप, area of triangle A B D में से माइनस करना है मुझे एरिया ऑफ ट्रायंगल, अ, क्या था, E B D is equal to R H S के तरफ भी करो, area of triangle A D C में से माइनस करना है हमें area of triangle E D C. ठीक है, एल एच एस वाले में से एल एच एस को माइनस किया, आर एच एस वाले में से आर एच एस को माइनस किया, तो क्या आंसर मिला मैंने मुझे, ए बी डी में से ई बी डी को माइनस करोगे तो आ जाएगा आपका ए बी ई, तो आ गया आपका area of triangle A B E equal area of triangle AEC। ठीक है, यहाँ एरिया लिख लेना। समझ में आया कैसे किया हमने, एक बार शॉर्ट में बता देती हूँ। मीडियन ट्रायंगल को दो इक्वल एरिया वाले ट्रायंगल में डिवाइड करता है, तो इस फुल फुल का एरिया सेम हो गया, उसी तरह से ये छोटे छोटे वाले का भी एरिया सेम हो गया। इस फुल में से इसे माइनस कर दिया और इस फुल में से इसे माइनस कर दिया, तो ये दोनों का एरिया भी सेम हो गया। क्लियर, कितना इजी था। अब देखो नेक्स्ट नंबर थ्री। अब देखो नेक्स्ट नंबर थ्री, नंबर थ्री जो है वो टू से ही रिलेटेड है। हाँ, नंबर थ्री कराने से पहले मैं आपका एक डाउट क्लियर कर दूं कि बहुत जल्द chalk and slate science group से रिलेटेड लेक्चर्स एंड कंप्यूटर से रिलेटेड लेक्चर्स लाने वाला है। कंप्यूटर में हम प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को बहुत डिटेल में समझेंगे, तो ये सब करने के लिए बच्चों हमें हमारे, आ, हमें आपके सपोर्ट की जरूरत है, इसलिए चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करो, दोस्तों के साथ शेयर करो, वीडियोस को शेयर करो, बिकॉज बिना आपके सपोर्ट के ये सब पॉसिबल नहीं है। हर एक वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगता है, हमारा इन्वेस्टमेंट लगता है, और जब आप हंसी मजाक के कंटेंट को इतना ज़्यादा शेयर करते हो, इतना ज़्यादा अप्रिशिएट करते हो, तो ये सब कंटेंट तो आपके लाइफ में वैल्यू ऐड करेगा, तो इसलिए सपोर्ट करो। देखो नेक्स्ट नंबर थ्री क्या है। In the figure of question 2, if E is the midpoint of median AD, आपको बोल दिया गया है कि AD median है, और क्या बोल दिया गया, अगर E AD का मिड पॉइंट है तो आपको प्रूफ करना है area of triangle ABE, area of triangle ABE is equal to one fourth area of triangle ABC। ठीक है, क्वेश्चन में बोला गया अगर E AD का मिड पॉइंट है तो इस छोटे वाले ट्रायंगल का एरिया इस फुल ट्रायंगल के एरिया का वन फोर्थ है, इसे आपको प्रूफ करना है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो एडी ट्रायंगल का मीडियन है, तो आप क्या लिखोगे, AD is median of triangle ABC, और अभी बताया मीडियन जो है वो ट्रायंगल को दो इक्वल एरिया वाले ट्रायंगल में डिवाइड करता है, तो ये इंप्लाई करेगा, और कैसे करता है जो अभी मैंने प्रूविंग करके आपको बताया। Area of triangle ABD equal हो जाएगा बच्चों area of triangle ADC के, है ना, ABD और ADC आपस में सेम हो जाएंगे। ठीक है, यहां तक कर लिया हमने। अब आगे क्या बोला गया है, यानी मैं यहां से क्या लिख सकती हूं कि area of triangle ABD जो है, अगर ABD और ADC, ABD और ADC आपस में सेम है तो मैं बोल सकती हूँ कि ABD जो है वो फुल एरिया का हाफ है, है ना। अगर ये दोनों इक्वल है आपस में तो ये एक पार्ट फुल एरिया का हाफ है, यानी area of triangle ABD is equal to half area of triangle ABC। इसका नेम दे दो इक्वेशन वन। ठीक है, अब अगेन नेक्स्ट क्या बोला गया, ई जो है वो AD का मिड पॉइंट है इन ट्रायंगल ABD। अब ABD में आ जाओ, E is mid point of AD. E जो है वो AD का मिड पॉइंट है, E AD का मिड पॉइंट है और वो B वर्टेक्स से निकल रहा है, यानी मैं बोल सकती हूँ कि BE जो है वो AD का, सॉरी BE जो है वो इस ट्रायंगल का मीडियन है, क्योंकि मीडियन ही ट्रायंगल के साइड को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करता है और BE AE और ED में इक्वल पार्ट में डिवाइड कर रहा है AD को, है ना, AE और ED दो इक्वल पार्ट है, तो आप क्या बोल सकते हो, E is the mid point of AD, ये इंप्लाई करेगा BE is median of triangle ABD, यानी हमने BE को ट्रायंगल ABD का मीडियन प्रूफ कर दिया और मीडियन ट्रायंगल को दो इक्वल एरिया वाले ट्रायंगल में डिवाइड करता है, यानी मैं बोल सकती हूँ कि ये छोटू वाले और ये छोटी वाले ट्रायंगल का एरिया सेम होगा, यानी ये इंप्लाई करेगा area of triangle ABE equal हो जाएगा बच्चा area of triangle BE, BED बोलो चाहे EBD बोलो, EBD। और ये दोनों अगर इक्वल इक्वल है तो मैं बोल सकती हूँ कि ये इतना सा पार्ट इस फुल का हाफ होगा। अगर ये दोनों सेम सेम है तो ये वाला पार्ट इस पूरे का कितना होगा बच्चों, आधा होगा, यानी ये इंप्लाई करेगा area of triangle ABE is equal to half area of triangle ABD। ठीक है, इसका नेम दे दो इक्वेशन 2। अब देखो ABD का वैल्यू हमने यहाँ पे निकाला था one by two area of ABC, तो यहाँ पे ABD का वैल्यू पुट कर दो, यानी ये इंप्लाई करेगा area of triangle ABE is equal to one by two, इसके प्लेस में आप क्या पुट करोगे, ये वाला part one by two area of triangle ABC, one by two one by two कितना हो गया, one by four, one by four area of triangle ABC, यही मुझे प्रूफ करना था। कितना इजीली हो गया। अब देखो next number four, number four ABCD is a parallelogram. Draw कर लो, एक पैरेललोग्राम बनाना है आपको ABCD। ठीक है, ये मेरा एक पैरेललोग्राम है A B C D. ABCD is a parallelogram. P and Q are mid points of side AB and AD. AB का मिड पॉइंट लेना है P और AD का मिड पॉइंट लेना है आपको Q। ठीक है, आगे क्या बोला गया है, हाँ, prove that area of triangle APQ, APQ that means इस ट्रायंगल का area, area of triangle APQ is equal to one by eight of area of parallelogram ABCD, यानी APQ जो है वो वन बाई एट है ABCD का। ठीक है, इस ट्रायंगल का एरिया इस पैरेललोग्राम के एरिया का वन, वन बाई एट है। तो चलो कैसे करेंगे, तो सबसे पहले आप लाइन ड्रॉ कर लो। सबसे पहले तो दोनों डायगोनल फॉर्म कर लो, AC पहला डायगोनल, BD दूसरा डायगोनल, और साथ ही साथ आप DP को भी ज्वाइन कर दो।
ठीक है, इतना हमने कंस्ट्रक्शन कर लिया। तो आपको लिखना पड़ेगा A B C D is a parallelogram, ठीक है, B D and A C are diagonal, A C and B D are diagonals, ठीक है। फिर लिख देना join P Q and D Q, join P Q and D Q. अब करते हैं, तो अभी हमने पढ़ा सम नंबर वन में प्रूफ भी किया, और पहले से भी हम जानते हैं, हमने प्रूफ किया है कि पैरेललोग्राम का जो डायगोनल होता है वो पैरेललोग्राम को दो कंग्रेंट ट्रायंगल में डिवाइड करता है, और दो कंग्रेंट ट्रायंगल का एरिया सेम होता है, कंग्रेंट फिगर का एरिया सेम होता है। यानी मैं बोल सकती हूँ कि पैरेललोग्राम का जो डायगोनल है वो ट्रायंगल को, सॉरी, वो पैरेललोग्राम को दो इक्वल एरिया वाले ट्रायंगल में बच्चा डिवाइड करता है, है ना। आपको ए पी क्यू चाहिए तो आप ये वाला डायगोनल लेना, क्योंकि मुझे इस तरफ आना है ना। तो आप क्या लिखोगे, diagonal B D divides parallelogram ABCD into two congruent triangle. Therefore, ये imply करेगा area of triangle ABD equal area of triangle DCB। ये वाला एरिया ट्रायंगल और ये वाला ट्रायंगल का एरिया सेम होगा। Area of triangle ABD equal area of triangle DBC, यानी ये दोनों ट्रायंगल का एरिया सेम होगा। यानी मैं बोल सकती हूँ कि ट्रायंगल का एरिया पूरे पैरेललोग्राम के एरिया का हाफ होगा, यानी area of triangle ABD जो है वो हाफ हो जाएगा बच्चों area of parallelogram ABCD के। ठीक है, यहां तक हो गया। अब देखो, अब आते हैं फिगर ए बी डी में। ए बी डी में मुझे बोल दिया गया है P जो है वो ए बी का मिड पॉइंट है, और P देखो वो D vertex से ये लाइन ज्वाइन हो रहा है डी पी, यानी मैं बोल सकती हूँ डी पी जो है वो ट्रायंगल ए बी डी का मीडियन है। ट्रायंगल के वर्टेक्स से बेस पे जो हम लाइन ड्रॉ करेंगे, that means कोई साइड पे हम लाइन ड्रॉ करेंगे और वो उसे दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करेगा, वो मीडियन कहलाता है। और डीपी जो है वो एबी को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर रहा है। तो आप क्या लिखोगे, अगेन आ जाओ, in triangle ABD P direct लिखो DP is median. और अभी पढ़ा हमने मीडियन ट्रायंगल को दो इक्वल एरिया वाले ट्रायंगल में डिवाइड करता है, यानी डीपी मीडियन है ना, यानी मैं बोल सकती हूँ area of triangle ADP equal होगा area of triangle DB, PDB के, यानी ये इंप्लाई करेगा area of triangle ADP equal area of triangle PDB। ठीक है, ये वाला एरिया और ये वाला एरिया सेम होगा, यानी मैं बोल सकती हूँ, मैंने क्या बोला, ADB ये फुल था, इसमें से दो पार्ट निकला, पहला ADP दूसरा PDB। अगर ये दोनों एरिया सेम है तो मैं बोल सकती हूँ कि ये ट्रायंगल का एरिया इस पूरे ट्रायंगल के एरिया का हाफ है, है ना। अगर ये ये पार्ट सेम है तो इस ट्रायंगल का एरिया ये फुल ट्रायंगल के एरिया का हाफ है, यानी ये इंप्लाई करेगा area of triangle ADP is equal to half, full triangle को क्या बोलोगे ADB, half area of triangle ADB। और ADB के प्लेस में हम ये वाला वैल्यू पुट कर देंगे, इसका नेम दे दो इक्वेशन वन, इसका नेम दे दो इक्वेशन टू, यानी ये इंप्लाई क्या करेगा बच्चों, area of triangle ADP is equal to half. अब देखो area of ADB, ADB का वैल्यू हमने यहाँ पे निकाला था, ADB का वैल्यू हमने क्या निकाला था, half area of parallelogram ABCD, तो इसके प्लेस में आप ये वाला वैल्यू लिख सकते हो, half area of parallelogram ABCD, यानी ये हो गया वन बाय फोर, है ना, ABCD। अभी भी कंप्लीट नहीं हुआ, अभी हमने ADP का A, ADP का निकाला है, मुझे APQ चाहिए, APQ यानी इसे और हाफ करना है, अभी मुझे एक बार और स्टेप लेना पड़ेगा, तो उसके लिए मैं किधर इरेज करूं बच्चों, इधर ही कर देती हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। अब आएंगे इन ट्रायंगल ADP। अब अगर ADP की मैं बात करूं, ADP ये वाला ट्रायंगल, तो देखो AD side का मिड पॉइंट है Q, यानी मैं PQ को मीडियन बोल सकती हूँ इस ट्रायंगल का, तो आप क्या लिखोगे, PQ is median. अगर PQ median है तो PQ भी इसे दो इक्वल एरिया वाले ट्रायंगल, मतलब ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल, दोनों का एरिया क्या होगा बच्चों, सेम होगा, यानी ये इंप्लाई करेगा area of triangle AQD, AQP equal हो जाएगा area of triangle PQD के।
यानी ये दोनों छोटा छोटा पार्ट सेम है, तो मैं बोल सकती हूँ ये जो है इस फुल का हाफ है, है ना। यानी ये इंप्लाई करेगा area of triangle A Q D, A Q P, sorry A Q P is equal to half, ये फुल लिख लो ए डी पी। अब ए डी पी का वैल्यू देखो अभी हमने निकाला one by four area of parallelogram A B C D, put कर दो वन बाई टू, इसके प्लेस में हम क्या लिखेंगे one by four area of parallelogram A B C D से मल्टीप्लाई करोगे तो आ जाएगा one by eight A B C D. समझ में आया कैसे किया हमने? कुछ नहीं किया, बस देखो इस तरफ हम आते गए। सबसे पहले इस फुल में से ये लाइन दो इक्वल पार्ट में डिवाइड किया, बी डी डायगोनल ने इसे दो इक्वल पार्ट में डिवाइड किया, यानी मैं बोल सकती हूँ कि ये जो एरिया है उस फुल का कितना होगा, हाफ होगा। फिर पी डी, पी डी मीडियन ने फिर इस ट्रायंगल को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड किया, तो मैं बोल सकती हूँ कि ये वाला ट्रायंगल इस फुल का हाफ होगा। फिर पी क्यू मीडियन ने दो इक्वल पार्ट में डिवाइड किया, तो मैं बोल सकती हूँ ये वाला पार्ट इस फुल का हाफ होगा। और वैल्यू पुट करते करते हमारा फाइनल आंसर आ गया। तो बस आपको एक लॉजिक याद रखना है कि ट्रायंगल का जो मीडियन होता है वो उसे दो इक्वल एरिया वाले ट्रायंगल में डिवाइड करता है। अब बच्चों class 9 का मैथ्स का सिलेबस बस हमारा फिनिश होने वाला है, आपका सिर्फ दो चैप्टर रह गया, एक इनइक्वालिटी और दूसरा कंस्ट्रक्शन। साथ ही साथ सारे इंपॉर्टेंट चैप्टर हमारे class 9 के, इंपॉर्टेंट क्या बोलूं मैं, सारे चैप्टर class 9 के हो गए हैं, इसलिए आप चैनल को अच्छे से एक्सप्लोर करना। बहुत सारा वीडियोस हमारा अवेलेबल होता है, फिर भी बच्चे मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करते हैं कि मैम वीडियोस नहीं मिल रहा है, तो मैंने इसलिए हर एक वीडियो का बहुत अच्छे से प्लेलिस्ट भी बना दिया है। फिर भी अगर कोई भी डाउट है आपको तो आप हमारे Telegram group में मुझे बताओ या कमेंट सेक्शन में बताओ। Telegram group को ज्वाइन कर लो बच्चों, क्योंकि एग्जाम के टाइम पे मैं बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपलोड करती रहूंगी, इसलिए जाओ ग्रुप को ज्वाइन करो। ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइडेड है। चैनल को पूरा एक्सप्लोर करो, सारे इंपॉर्टेंट वीडियोज आपके आ चुके हैं। अब देखो नेक्स्ट नंबर 5, नेक्स्ट देखो नंबर 5 क्या है। The base BC of a triangle ABC is divided at D so that BD is equal to one by two DC. पहले मैं फिगर ड्रॉ करती हूँ तब आपको समझ में आएगा। एक ट्रायंगल है ABC जिसका बेस है BC, यानी इस तरह से वो ट्रायंगल है जिसका बेस है BC ABC, ठीक है। और D जो है इस तरह से D को डिवाइड किया गया है कि जो BD का लेंथ है वो DC के लेंथ का हाफ है। देखो BD का लेंथ DC के लेंथ का हाफ है, that means one ratio two में इसे डिवाइड किया गया है, है ना। इसे ज्वाइन कर दो।
आपको क्या गिवन है बच्चों, B D is equal to one by two D C, ठीक है। आपको प्रूफ क्या करना है, area of triangle A B D, यानी इस ट्रायंगल का एरिया, ए बी डी का एरिया आपको प्रूफ करना है one by third area of triangle A B C के, इस ट्रायंगल के एरिया, इस पूरे एरिया के एरिया का वन थर्ड है, ये मुझे प्रूफ करना है। तो आप ध्यान दो अगर, तो इन दोनों ट्रायंगल को अगर आप देखो तो देखो दोनों ट्रायंगल क्या है, दोनों का वर्टेक्स सेम है और सेम स्ट्रेट लाइन में उनका बेस है। तो मैंने बताया था कि अगर आप सेम वर्टेक्स को लेकर और सेम स्ट्रेट लाइन में अलग अलग बेस लेकर ट्रायंगल्स ड्रॉ करोगे तो उनका जो एरिया होता है बच्चों, उनका एरिया का जो रेशियो होता है वो उनके बेस के रेशियो का सेम होता है, बताया था। तो सबसे पहले देखो मुझे क्या गिवन है, B D is equal to one by two D C, यानी मैं यहाँ से बी डी रेशियो डी सी निकालू तो वन रेशियो टू आएगा, है ना। बी डी रेशियो डी सी निकालू तो कितना आएगा, वन रेशियो टू। अगर उनका बेस का रेशियो वन रेशियो टू है तो उनके एरिया का रेशियो भी वन इज टू टू का ही होगा, क्योंकि सेम वर्टेक्स और सेम स्ट्रेट लाइन में बेस लेकर अगर आप ट्रायंगल का एरिया निकालते हो तो उनका रेशियो उनके बेस के रेशियो के बराबर होता है, यानी area of triangle A B D ratio area of triangle A D C अगर हम निकालें तो वो भी वन रेशियो टू ही आएगा। क्लियर? अब देखो अगर मैं इन दोनों को प्लस करूं तो बच्चों टोटल एरिया आएगा, है ना। इन दोनों को प्लस अगर हम करें तो टोटल एरिया आपका आ जाएगा। आप क्या लिखोगे, area of triangle A B C is equal to क्या होगा, एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या है ये, A B D plus area of triangle A D C. अगर मैं ये फुल निकालूं तो इसे और इसे प्लस करने से आपका आ जाएगा। और अभी आपने देखा कि ए डी सी जो है वो ए बी सी का ट्वाइस है। देखो ए डी सी जो है वो ए बी डी का ट्वाइस है, यानी इसके प्लेस में मैं क्या लिख सकती हूँ, ये तो आपका ऐसे ही रहेगा area of triangle A B D, इसके प्लेस में हम twice area of triangle A B D लिख सकते हैं ना। ए डी सी जो है वो ए बी डी का ट्वाइस है, यानी ए डी सी के प्लेस में हम ट्वाइस ए बी डी लिख सकते हैं। इन दोनों को प्लस करोगे तो कितना आ जाएगा, three area of triangle A B D. देखो बस आपका आ गया।
इस थ्री को इधर ले आओ तो one third area of triangle A B C is equal to area of triangle A D, A B D. A B D का एरिया फुल ट्रायंगल के एरिया का वन थर्ड है। कैसे क्या समझ में आ गया? ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट इसका ट्वाइस है, तो इसके प्लेस में हम two into A B D put कर सकते। क्लियर? पुट कर दिया, हमारा आंसर आ गया। अब देखो नेक्स्ट नंबर सिक्स। देखो बच्चों number six, in a parallelogram A B C D point P lies on D C such that DP ratio PC is equal to three ratio two. पहले फिगर ड्रॉ कर लेते हैं। ABCD आपका एक पैरेललोग्राम है इस तरीके से, ABCD is a parallelogram. Point P is line on DC, DC पे एक पॉइंट है P, इस तरह से है, इस तरह से है कि आपके DP और PC का जो रेशियो है वो थ्री रेशियो टू का, यानी ये थ्री और टू पार्ट में डिवाइड हो गया है। आगे मुझे क्या बोला गया, if area of triangle DPB, DPB यानी सबसे पहले मैं इसे ज्वाइन कर देती हूँ डायगोनल को और इसे ज्वाइन कर देती हूँ। DPB इस ट्रायंगल का एरिया मुझे गिवन है, कितना गिवन है बच्चों, thirty square centimetre. Find the area of parallelogram. इस ट्रायंगल का एरिया मुझे गिवन है थर्टी स्क्वायर, किसका किसका गिवन है बच्चों, DPB का। आपको फुल पैरेललोग्राम का एरिया फाइंड आउट करना है। ठीक है, सिंपल सा बात है, बहुत इजी है। अभी मैंने बताया कि अगर सेम वर्टेक्स पर और बेस जो लोगे वो सेम स्ट्रेट लाइन के अलोंग लोगे तो एरिया का जो रेशियो होगा वो बेस के रेशियो के सेम होगा, है ना। अब आप देखो सेम वर्टेक्स, ये है मेरा सेम वर्टेक्स और जो बेस है वो सेम स्ट्रेट लाइन में, यानी इन दोनों ट्रायंगल का, ये दोनों ट्रायंगल देखो, दोनों ट्रायंगल का वर्टेक्स सेम है और बेस भी सेम स्ट्रेट लाइन में, यानी दोनों का जो एरिया होगा बच्चों उनका रेशियो इनके बेस के रेशियो का सेम होगा। आपको गिवन है बेस का रेशियो, देखो मुझे बेस का रेशियो गिवन है, मुझे डीपी रेशियो पीसी गिवन है थ्री रेशियो टू, इन दोनों ट्रायंगल का बेस का रेशियो गिवन है थ्री रेशियो टू, तो इनके एरिया का भी रेशियो हो जाएगा बच्चों थ्री रेशियो टू, है ना। जो बेस का रेशियो वही एरिया का रेशियो, यानी आप क्या लिखोगे, area of triangle BDP by area of triangle BPC बी डी पी और बी पी सी, हाँ ठीक है, थ्री रेशियो टू होगा। और इसका वैल्यू मुझे गिवन है, बी डी पी मुझे गिवन है, देखो कितना थर्टी, तो इसके प्लेस में हम थर्टी पुट करेंगे। Thirty by area of triangle B P C is equal to three by two. यहाँ से आप फाइंड आउट कर लो, एरिया ऑफ ट्रायंगल BPC निकालोगे तो क्रॉस मल्टीप्लीकेशन हो जाएगा, थर्टी इंटू टू सिक्सटी, और ये थ्री डिवाइड में चला जाएगा आपका, है ना, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन होगा, ये मल्टीप्लाई में इस तरफ जाएगा तो डिवाइड में, सॉल्व करके निकालोगे तो आएगा ट्वेंटी स्क्वायर सेंटीमीटर, यानी ये वाला पार्ट हो गया बच्चों ट्वेंटी। यानी अगर मैं इस फुल का निकालूं तो थर्टी प्लस ट्वेंटी करना पड़ेगा, यानी एरिया ऑफ ट्रायंगल अगर मैं बी डी सी निकालूं तो thirty square centimetre plus twenty square centimetre यानी फिफ्टी स्क्वायर सेंटीमीटर होगा। अब मुझे पैरेललोग्राम निकालना है, तो अभी मैंने बताया कि पैरेललोग्राम का जो डायगोनल होता है वो ट्रायंगल को दो कॉन्ग्रुएंट एरिया वाले ट्रायंगल में डिवाइड करता है, यानी अगर इसका फिफ्टी है तो बच्चा इसका भी फिफ्टी होगा, फिफ्टी प्लस फिफ्टी हंड्रेड। तो आप क्या लिखोगे, area of parallelogram A B C D is equal to two into area of triangle B C D, है ना, यानी टू इंटू पचास यानी हंड्रेड स्क्वायर सेंटीमीटर। क्लियर हुआ कैसे किया हमने? इसका पता था, रेशियो से हमने इसका निकाल लिया, इन दोनों को प्लस किया, इस फुल का आ गया और ट्वाइस कर दिया तो पूरे पैरेललोग्राम का एरिया आ गया। अब देखो नेक्स्ट नंबर सेवन, नेक्स्ट देखो नंबर सेवन क्या है, ABCD is a parallelogram in which BC is produced to E such that C is equal to BC. ABCD एक पैरेललोग्राम है, बीसी को प्रोड्यूस कर कर ई तक बढ़ाया गया इस तरीके से कि ये दोनों आपस में सेम है। आगे क्या बोला गया है, AE intersect CD at F। AE जो है वो CD को F पॉइंट पर कट कर रहा है। ये नहीं बोला गया है कि F जो है वो उसका मिड पॉइंट है या कुछ, खाली बोला गया है कि DC को F पॉइंट पे कट कर रहा है। आगे मुझे क्या गिवन है, area of triangle DFB, DFB that means ये वाले ट्रायंगल का एरिया मुझे गिवन है थर्टी सेंटीमीटर स्क्वायर। आपको पैरेललोग्राम का एरिया फाइंड आउट करना है। अगर मैं F को मिड पॉइंट प्रूफ कर दूं तो मेरा ये काम हो जाएगा, और वो कैसे हो जाएगा वो आपको समझ में आएगा कब, जब मैं उसे मिड पॉइंट प्रूफ करूंगी। अब F को मैं कैसे मिड पॉइंट प्रूफ करूं DC का, तो उसके लिए बच्चों देखो मैं ADF और FCE ट्रायंगल में आती हूं और इन दोनों को मैं कंग्रुएंट प्रूफ करूंगी। कैसे कैसे हो रहा है पहले आप देखो, फिर आपको पूरा ओवरऑल समझ में आएगा।
In triangle A D F and triangle F C E, इन दोनों ट्रायंगल में देखो, अगर मुझे इन दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करना हो तो पहला पॉइंट हम क्या लेंगे, this angle is equal to this angle, vertically opposite angle, angle A F D equal angle C F E. दूसरा आप क्या लोगे, तो ये दोनों लाइन पैरेलल है, बिकॉज ये पैरेललोग्राम है, अगर यहाँ तक पैरेलल है और उसे आप आगे की तरफ एक्सटेंड करोगे तो वो पूरा ही पैरेलल होगा। ये दोनों पैरेलल है और ये ट्रांसवर्सल है, मतलब ये दोनों एंगल हो जाएगा बच्चों इंटीरियर ऑल्टरनेट एंगल। तो angle, uh, D A F equal angle C E F. और तीसरा आप क्या लोगे, A D is equal to C E. A D और सी सेम क्यों लिया मैंने, क्योंकि ये दोनों साइड सेम है, ए डी और बी सी सेम है, और बी सी को ही इस तरीके से ई तक बढ़ाया गया है कि बी सी और सी ई आपस में इक्वल हो जाए। अगर ये इसके इक्वल है और ये इसके इक्वल है तो मैं इन दोनों को भी सेम बोल सकती हूँ। अगर ये फाइव है बच्चा तो ये भी फाइव होगा सपोज करो, और ये फाइव है तो ये भी फाइव होगा, तो ये दोनों तो सेम हुआ ही ना। तो तीसरा मैं क्या बोलूंगी, ए डी इक्वल सी ई, यानी दो एंगल और एक side, angle angle side rule से हमने दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर दिया। Triangle A D F congruent triangle F C E. अब दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट है तो इसके बचे हुए सारे करस्पॉन्डिंग साइड्स एंड एंगल भी इक्वल हो जाएंगे, यानी ये इंप्लाई करेगा सी एफ बराबर हो जाएगा एफ सी के, डी एफ बराबर हो जाएगा एफ सी के, यानी F is a mid point of D C, है ना। अगर ये दोनों बराबर है यानी ये क्या इंप्लाई करेगा, F is a mid point of. अब आ जाते हैं ट्रायंगल, किस ट्रायंगल में बच्चों, डी बी सी में। डी बी सी में देखो डी सी का मिड पॉइंट है एफ और ये वर्टेक्स बी से आ रहा है, यानी मैं बी एफ को क्या बोल सकती हूँ, ट्रायंगल बी सी डी का median. In triangle B C D B F is median, B F is median. तो बी एफ को इस ट्रायंगल का मीडियन दिखाने के लिए आपको सबसे पहले दोनों को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करना पड़ा और एफ को मिड पॉइंट शो करना पड़ा। क्लियर, ये मीडियन हो गया। और अभी हमने पढ़ा था कि मीडियन ट्रायंगल को दो इक्वल एरिया वाले ट्रायंगल में डिवाइड करता है, यानी ये दोनों ट्रायंगल का एरिया सेम होगा और ये मुझे गिवन है कितना, तीस, तो ये भी कितना हो जाएगा बच्चों, थर्टी। ये इंप्लाई करेगा area of triangle B D F equal area of triangle B F, वो क्या है point C is equal to thirty square centimetre. ये तीस है, ये तीस है, तो ये पूरा कितना हो जाएगा सिक्सटी, यानी ये इंप्लाई करेगा area of triangle BDC, ये फुल ले रही हूं मैं, BDC is equal to 60 centimetre square, ठीक है, ये पूरा 60 हो गया। और देखो BD जो है वो क्या है, डायगोनल है, और डायगोनल पैरेललोग्राम को दो कंग्रेंट ट्रायंगल में डिवाइड करता है। अगर ये 60 तो ये भी 60, यानी पूरा 120। समझ में आया ना? यहां तक 60 तो ये भी 60। आगे आप क्या लिखोगे, BD is diagonal of parallelogram ABCD, यानी ये इंप्लाई करेगा area of parallelogram ABCD is equal 60 into 2, यानी 120 सेंटीमीटर स्क्वायर। यही मुझे प्रूफ करना था। क्लियर? कितना इजी हो गया। अब देखो एक्सरसाइज का लास्ट सम, सम नंबर 8। देखो एक्सरसाइज का लास्ट सम, सम नंबर 8 क्या है। The following figure shows a triangle ABC. ABC एक ट्रायंगल है जिसमें AB का मिड पॉइंट P है बच्चा, BC का मिड पॉइंट Q है और AC का मिड पॉइंट R है। S is the mid point of PQ, then PQ line का मिड पॉइंट है S। आपको प्रूफ करना है ये फुल ट्रायंगल ABC का जो एरिया है वो QSB, that means ये छोटे वाले ट्रायंगल के एरिया का 8 टाइम्स है। कैसे करेंगे, तो इसमें आपका थोड़ा सा मिड, मिड पॉइंट थ्योरम अप्लाई होगा। I think आप सबको याद होगा मिड पॉइंट थ्योरम, मैंने ऑलरेडी इस पे वीडियो बनाया हुआ है और ये हम पहले कर चुके हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। अगर किसी भी बच्चे ने उसे नहीं किया है तो कर लो, सारा डाउट आपका क्लियर हो जाएगा। तो मिड पॉइंट थ्योरम क्या कहता था कि ट्रायंगल के किसी भी दो साइड के मिड पॉइंट को मिलाने वाला लाइन तीसरे साइड का पैरेलल एंड हाफ होता है, ठीक है। अब आते हैं हम ट्रायंगल ABC में। देखो AC साइड का मिड पॉइंट है R और, अ, CB साइड का मिड पॉइंट है Q। ये दोनों को मिलाने वाला लाइन हो गया बच्चा RQ। तो मैं बोल सकती हूँ RQ पैरेलल होगा AB के। तो आप क्या लिखोगे, R is mid point of AC and Q is mid point of BC। तो ये इंप्लाई करेगा बच्चों RQ पैरेलल होगा AB के। अब RQ ये फुल का पैरेलल है तो RQ बच्चों हाफ का भी पैरेलल होगा, तो मैं बोल सकती हूँ कि RQ पैरेलल होगा AB के भी और RQ पैरेलल होगा PB के भी, है ना। तो ये इंप्लाई करेगा RQ पैरेलल होगा PB के भी, ठीक है। यहाँ लिख देना मिड पॉइंट थ्योरम। हमने इस लाइन को इस लाइन के पैरेलल प्रूफ कर दिया। अब इन दोनों को पैरेलल प्रूफ करेंगे। तो देखो ये mid point R mid point है AC का और P मिड पॉइंट है AB का। अब आप क्या लिखोगे, again R is mid point of AC and P is midpoint of P is midpoint of AB. तो ये क्या इंप्लाई करेगा बच्चों, पी आर पैरेलल हो जाएगा सी बी का और हाफ, अगर ये फुल का पैरेलल है तो हाफ का भी पैरेलल होगा, ये इंप्लाई करेगा पी आर पैरेलल हो जाएगा सी बी का और पी आर पैरेलल हो जाएगा बी क्यू का। क्लियर? तो हमने क्या किया, हमने देखो हमने इन दोनों को भी पैरेलल प्रूफ कर दिया और इन दोनों को भी पैरेलल प्रूफ कर दिया। अगर मैं बात करूं P B Q R parallelogram की, sorry P B Q R quadrilateral की, अभी पैरेललोग्राम नहीं बोलूंगी। अगर मैं क्वाड्रिलेटरल की बात करूं तो ऐसा क्वाड्रिलेटरल जिसके अपोजिट पेयर ऑफ साइड को हम पैरेलल प्रूफ कर दे उसे हम पैरेललोग्राम कहते हैं। यानी आप क्या बोल सकते हो, सो इसका नेम दे दो वन और इसका नाम दे दो two. So from equation one and two हम क्या बोल सकते हैं, P B Q R is a parallelogram. Clear? P B Q R को हमने पैरेललोग्राम प्रूफ कर दिया। जैसे हमने इसे पैरेललोग्राम प्रूफ किया वैसे ही हम बच्चों पी ए क्यू आर, समझ में आ रहा है ना आपको, पी ए आर क्यू, इसे भी हम पैरेललोग्राम प्रूफ कर सकते हैं। सेम वैसे ही प्रूफ करना पड़ेगा, तो बार बार आपको ऐसे करने का जरूरत नहीं, डायरेक्ट आप क्या लिखोगे, सिमिलरली पी ए आर क्यू बोलो चाहे पी क्यू आर ए बोलो, जो आपकी इच्छा, P Q R A and ये वाला बच्चों P Q C R, P Q C R is also a parallelogram. हमने इन तीनों को पैरेललोग्राम प्रूफ कर दिया, इन तीनों को हमने पैरेललोग्राम तो प्रूफ कर दिया बच्चों। अब तीनों पैरेललोग्राम का एरिया भी सेम होगा। कैसे सेम होगा, तो सबसे पहले मैं पी बी क्यू आर और पी क्यू आर ए की बात करूं तो दोनों पैरेललोग्राम देखो बच्चों, दोनों पैरेललोग्राम आपका same parallel line Q R और ए बी के बीच में है और दोनों का base Q R base same है। और हमने फर्स्ट एक्सरसाइज में पढ़ा था कि सेम पैरेलल लाइन और सेम बेस से अगर आप दो पैरेललोग्राम बनाओगे तो दोनों का एरिया सेम होगा। वैसे ही जैसे इन दोनों का एरिया सेम है वैसे इन दोनों का एरिया भी सेम होगा। कौन कौन सा बच्चों, क्यू पी आर सी और पी क्यू आर ए, ये दोनों भी आपका सेम पैरेलल लाइन और सेम बेस के बीच में आ रहे हैं। तो आप क्या लिखोगे, therefore area of P Q R A is equal to P Q R A is equal to area of कौन सा बच्चों, P B Q R.
और यहाँ रीजन में क्या लिखेंगे हम, सेम बेस, दोनों का बेस सेम है R Q and same parallel line and between same parallel line. ठीक है, सेम पैरेलल लाइन हो गया। उसी तरीके से ये दोनों पैरेललोग्राम का एरिया भी सेम हो जाएगा। तो मैं कहाँ करूं, अगेन आप क्या लिखो, area of P Q R A equal हो जाएगा बच्चों पी क्यू आर ए का एरिया सेम हो जाएगा बच्चों पी क्यू सी आर के, area of P Q C R. इसमें भी आपका सेम बेस है, कौन सा सेम बेस है बच्चों, पी क्यू, और सेम पैरेलल लाइन है। अब देखो ये वाला एरिया इसके भी इक्वल है, ये वाला एरिया इसके भी इक्वल है, यानी मैं बोल सकती हूँ ये तीनों एरिया सेम हो गया। इससे फायदा क्या हुआ तो वो मैं आपको बताती हूँ, इससे फायदा क्या हुआ अपने को। मैं ऊपर का इरेज कर रही हूँ, अगर किसी भी बच्चे ने स्क्रीनशॉट नहीं लिया है तो ले लो। तो हमने तीनों पैरेललोग्राम का एरिया को इक्वल प्रूफ कर दिया। ठीक है, अब आपको पता है कि पैरेललोग्राम का जो डायगोनल है उसे दो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल में डिवाइड करता है, है कि नहीं? पैरेललोग्राम का डायगोनल उसे दो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल में डिवाइड करता है। आप क्या लिखोगे, एरिया ऑफ, तीनों को एक साथ लिख दो, P Q R A equal area of P B Q R, P B Q R equal area of P Q C R. ठीक है, हमने तीनों पैरेललोग्राम का एरिया को इक्वल प्रूफ कर दिया। अब आप क्या लिखोगे, diagonals of parallelogram divide it into two congruent triangle, two congruent triangle. Parallelogram का डायगोनल उसे दो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल में डिवाइड करता है। अगर आप ध्यान दो तो पी बी क्यू आर का डायगोनल है P Q, P A R Q का डायगोनल है पी आर और पी क्यू सी आर का डायगोनल है आर क्यू। ठीक है, डायगोनल पैरेललोग्राम का उसे दो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल में डिवाइड करेगा, मतलब दोनों ट्रायंगल का एरिया सेम होगा। और अगर तीनों पैरेललोग्राम बच्चों सेम है तो वो उसे जो ट्रायंगल में डिवाइड करेगा डायगोनल, उनका एरिया भी सेम होगा। देयरफॉर ये क्या इंप्लाई करेगा, area of triangle P A R जब पैरेललोग्राम का एरिया सेम है तो उनके डिवाइड किए गए ट्रायंगल का एरिया भी सेम होगा। एरिया ऑफ ट्रायंगल, सारे ट्रायंगल का लिख दो, P A R equal area of triangle P R Q equal, चार ट्रायंगल बनेगा ना, एक दो तीन चार, area of triangle P Q B equal area of triangle R C Q. ठीक है, सारे ट्रायंगल का एरिया सेम हो गया। यहां तक लॉजिक समझ में आया। अब देखो ये फुल जो ट्रायंगल है वो इन चार ट्रायंगल से मिलकर बना, ये बड़े बड़े चार ट्रायंगल से मिलकर बना है ये फुल ट्रायंगल। अगेन आप क्या लिखोगे, area of triangle A B C is equal to area of triangle P A R plus plus ये चारों को प्लस कर दो, plus area of triangle P A R लिया ना हमने, P R Q plus area of triangle P Q B plus area of triangle R C Q. इन चारों ट्रायंगल का एरिया से मिलकर ये बड़ा वाला ट्रायंगल का एरिया बना है। और अगर चारों ट्रायंगल का एरिया सेम है तो चारों के प्लेस में हम किसी एक को लिख सकते हैं। हमें किसे प्रूफ करना है, हमें क्यू एस बी चाहिए। क्यू एस बी आपका ये वाले ट्रायंगल में आ रहा है, तो इन चारों के प्लेस में हम पी क्यू बी लिख सकते हैं। इसके प्लेस में भी, इसके प्लेस में भी, इसके प्लेस में भी, चारों के प्लेस में बच्चा हम पी क्यू बी लिख सकते हैं क्योंकि चारों का क्वांटिटी सेम है। तो आप क्या लिखोगे, मैं नीचे वाला भी रेस कर देती हूँ। आप क्या लिखोगे, area of triangle A B C is equal to four into area of triangle P Q B. ठीक है, क्योंकि चारों आपस में सेम है। यहां तक हुआ। अभी हमने पी क्यू बी लाया है, अब हमें क्यू एस बी चाहिए। अब पी क्यू बी में देखो, पी क्यू का मिड पॉइंट आपको एस गिवन है, यानी एस बी जो है वो इस ट्रायंगल का मीडियन हो गया। अगेन आप क्या लिखोगे, in triangle P Q B B S is median, और आपको पता है कि मीडियन जो है वो ट्रायंगल को दो इक्वल uh, एरिया वाले ट्रायंगल में डिवाइड करता है। यानी आप क्या लिखोगे बच्चों, यहां से यहां से हम क्या लिखेंगे, यानी ये इंप्लाई करेगा area of triangle Q S B इक्वल हो जाएगा area of triangle S B P के, ठीक है। यानी ये वाला भी आधा और ये वाला भी आधा, यानी मैं ये बोल सकती हूँ ये वाला पार्ट इस फुल ट्रायंगल का हाफ होगा, यानी ये इंप्लाई करेगा area of triangle Q S B जो है बच्चा वो हाफ होगा पी क्यू बी का, हाफ होगा एरिया पी क्यू बी का। बस पी क्यू बी के प्लेस में आपको क्या पुट करना है, यहाँ से पी क्यू बी अगर मैं निकालूं तो ये आ जाएगा twice area of Q S B is equal to P Q B. अब पी क्यू बी का वैल्यू आप यहाँ पे पुट कर दो तो कितना हो जाएगा बच्चों, एरिया ऑफ ट्रायंगल देखो आ गया A B C is equal to four into P Q B के प्लेस में हम क्या पुट कर देंगे, पी क्यू बी का वैल्यू देखो हमने क्या निकाला है, twice area of Q S B, twice area of Q S B, यानी आ गया देखो eight times area of Q S B. समझ में आया कैसे क्या, एक बार मैं शॉर्ट में बता देती हूँ फटाक से। देखो क्या करना है, सबसे पहले मुझे गिवन था कि पी आर और क्यू जो है वो इस ट्रायंगल का मिड पॉइंट है, तो हमने मिड पॉइंट थ्योरम अप्लाई करके तीनों साइड को पैरेलल प्रूफ किया, पी आर को इसका पैरेलल दिखाया, वैसे ही आर क्यू को इसका पैरेलल दिखाया, और हमने इन तीनों को पैरेललोग्राम प्रूफ कर दिया। और हमने पढ़ा था कि सेम बेस और बिटवीन सेम पैरेलल लाइन के बीच में जो पैरेललोग्राम होते हैं उनका एरिया सेम होता है, तो हमने इन तीनों पैरेललोग्राम का एरिया को सेम दिखा दिया। और पैरेललोग्राम का एरिया जब तीनों पैरेललोग्राम का एरिया सेम हो गया, और हमने पढ़ा है कि पैरेललोग्राम का जो डायगोनल होता है उसे दो इक्वल एरिया वाले ट्रायंगल में डिवाइड करता है, अगर पैरेललोग्राम का एरिया सेम है तो ट्रायंगल्स का एरिया भी सेम होगा, यानी इन चारों ट्रायंगल का एरिया हमने सेम दिखा दिया। अब ये फुल ट्रायंगल जो है वो इन चार ट्रायंगल से मिलकर बना है, तो उसके प्लेस में हम क्या लिखेंगे, फुल ट्रायंगल का एरिया इन चारों एरिया के का सम है, ठीक है। और चारों एरिया अगर सेम है तो उसके प्लेस में आप किसी एक को रिपीट कर सकते हो, तो इन चारों के प्लेस में हमने पी क्यू बी को रिपीट कर दिया। बस अब पी क्यू बी में आओ तो, अ, बी एस जो है वो इसका मीडियन है, मीडियन फिर ट्रायंगल को दो इक्वल, अ, एरिया वाले ट्रायंगल में डिवाइड करता है, तो इन दोनों का एरिया भी सेम हो गया। क्लियर? इस लॉजिक का यूज करके हमने इसे सॉल्व कर लिया। थोड़ा सा लेंदी है बट अगर आप ध्यान दोगे और अच्छे से समझोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। इसी के साथ हमारा 16 बी एक्सरसाइज यहीं पे फिनिश होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे हमारा नेक्स्ट एक्सरसाइज 16 सी। और जहां तक मैंने आपको बता दिया है कि हमारा सारा, अ, class 9 के मैथ्स का सिलेबस फिनिश हो गया, सिर्फ दो चैप्टर रह गए हैं, कंस्ट्रक्शन और इनइक्वालिटीज, उसे भी हम बहुत जल्द अपलोड कर देंगे। तो आप पूरे चैनल को अच्छे से एक्सप्लोर करो, जो भी आपका डाउट होता है या जो भी है सबको देखो, और चैनल को प्लीज ज्यादा से ज्यादा लाइक करो, सब्सक्राइब करो, दोस्तों के संग शेयर करो और हमें सपोर्ट करो, तभी हम आगे और भी साइंस और कंप्यूटर से रिलेटेड वीडियोस अपलोड कर पाएंगे और अपनी जर्नी को कंटिन्यू कर पाएंगे। तो मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and have a nice day.